दोस्तों, आज हम unboxing करने वाले हैं Makpower के Airbuds, जो कि Airbuds आईफोन के जो आते हैं दोस्तों प्रो सेम उन्हीं की तरह है ये दोस्तों। यहाँ पर इसका मॉडल नंबर Tw05 है। पंद्रह घंटे का इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप मिल जाता है। एमआरपी की बात करें दोस्तों, इसके अंदर सत्रह सौ निन्यानवे रुपये एम आर पी मिल जाती है, पर इसकी एमआरपी दोस्तों जो है वो ज़्यादा है। आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर बारह सौ सत्तर रुपये का आपको मिल जाएगा। ब्लूटूथ वर्जन की बात करें 5.0 इसके अंदर आपको मिल जाता है। और दोस्तों इसके अंदर एक नया फीचर्स मिलता है, एक एक्स्ट्रा फीचर, एक इसके अंदर काफ़ी ज़बरदस्त फीचर्स मिल जाता है, जो कि देख सकते हैं पॉपअप फंक्शन के नाम से दोस्तों ये रहता है। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ आपको नोटिफिकेशन टाइप की दिख रही होगी। ये जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, जब आप इसको आईफोन के अंदर चलाएंगे, जैसे ही इसको आप ओपन करेंगे तो आपके आईफोन पर इस तरीके से नोटिफिकेशन दिखाई देंगी, जो कि ओरिजिनल में भी इस तरीके से दिखाई देती हैं। तो चलिए दोस्तों इसकी unboxing कर लेते हैं हम फटाफट। ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके की पैकिंग है, उसके इसके अंदर एक और पैकेज निकलता है, फिर उसके अंदर एक और दोस्तों मिलता है हमें ये, उसके अंदर हमें एक हमारे Airbuds मिल जाते हैं। और दोस्तों इसके अंदर हमें एक आईफोन की डाटा केबल मिल जाती है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है और इस इससे आप अपना आईफोन भी चार्ज कर सकते हैं। तो ये मुझे जो है केबल दोस्तों काफ़ी पसंद आई है और क्वालिटी भी दोस्तों ठीक ठाक लग रही है इसकी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर Makpower लिखा हुआ है। नीचे की तरफ आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जो कि आईफोन की डाटा केबल इसके अंदर लगती है। और यहाँ पर दोस्तों एक बटन लगा हुआ है, इसके नीचे है, ये दिख नहीं रहा है पर ये ऊपर पन्नी चढ़ी हुई है। और इसके बैक साइड में आपको एक बटन मिल जाता है दोस्तों। इसको ऑन करने के लिए जैसे ही इसको ढक्कन को आप खोलेंगे, यहाँ पर ग्रीन लाइट आपको जल जाएगी और ये आपका ऑन हो जाता है और आप किसी भी मोबाइल से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके की शेप के अंदर आता है। और यहाँ पर यहाँ पर साइड में आपको टच कंट्रोल मिलता है, तो आप इसको लेट के भी यूज़ करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। यहाँ पर देख सकते हैं इसका टच कंट्रोल आपको दोनों के अंदर दोस्तों मिल जाता है। दोस्तों आईफोन के अंदर जैसे कि आप ओरिजिनल के अंदर कनेक्ट करते हैं तो जैसे ही इसको ऑन करते हैं एक नोटिफिकेशन आती है, वैसे ही यहाँ पर देख सकते हैं इसको जैसे ही ऑन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। और इसको कनेक्ट करने के लिए दोस्तों आपको ये कनेक्ट पे फर्स्ट टाइम क्लिक करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं होल्ड बटन दिखा रहा है, तो इसके बैक साइड में दोस्तों एक बटन लगा हुआ है जो कि आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि इसके ऊपर एक कागज़ लगा हुआ है, पर मुझे ज़रूर मुझे जो है यहाँ पर जो है ये देख सकते हैं यहाँ पर है, मुझे फील हो रहा है। इसको मैं कुछ देर तक होल्ड करूँगा, यहाँ पर जैसे कि दिखा रहा है, और जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कनेक्टिंग शुरू हो जाएगी। Don't connect लिख के आ रहा है, तो यहाँ पर मुझे कंटिन्यू ब्लूटूथ सेटिंग में जाना पड़ता है और यहाँ पर सर्च में आएगा, यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है और ऊपर यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आपको दिखा दी। अब दोबारा से जब दोस्तों इसको हम कनेक्ट करेंगे, अब ये हमारा कनेक्ट हो चुका है, इसको हम बंद कर देते हैं तो हमारा ये यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा सेटिंग के अंदर से। अब जैसे ही इसको हम यहाँ से ऑन करते हैं, आपके सामने ऊपर देख सकते हैं यहाँ पर कनेक्टेड लिख के आ चुका है कि इस तरीके से आपको कनेक्टेड लिख के आ जाएगा। अब इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं। तो इसके टच कंट्रोल से आप जो है कॉल को रिसीव भी कर सकते हैं, डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। और इसकी साउंड क्वालिटी की अगर हम बात करें तो मुझे दोस्तों बहुत ज़्यादा अच्छा इसका साउंड क्वालिटी जो मुझे साउंड क्वालिटी दोस्तों काफ़ी अच्छी लगी। और प्राइस के हिसाब से दोस्तों इसकी छः महीने की आपको गारंटी भी मिलती है। और बारह सौ सत्तर रुपये में आप दोस्तों क्या लेंगे, आप लोकल में ही कॉपी जो ख़रीदते हैं दोस्तों वो भी आपको लगभग जो है सात आठ सौ रुपये के आसपास मिलते हैं। तो उससे बेहतर है किसी कंपनी का आप ख़रीद लें, सेम क्वालिटी आपको इसके अंदर मिलेगी। और यहाँ पर कहीं पर भी दोस्तों Makpower नहीं लिखा है तो आप बिल्कुल ओरिजिनल की तरह ही इसको यूज़ कर पाएंगे। और इसके टच कंट्रोल भी सही तरीके से काम करता है, पर साउंड क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगी। दोस्तों बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको ज़्यादा नहीं मिलता है, लगभग दो तीन घंटे, तीन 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 घंटे से लगभग तीन से चार घंटे का एक बार में आपको बैटरी बैकअप मिलता है। और टोटल जो बैटरी बैकअप इसके अंदर दोस्तों वो पंद्रह घंटे का है। तो लगभग तीन से चार घंटे एक बार आप चार्ज करके इसको चला पाएंगे, उसके बाद फिर दोबारा से चार्ज करके इस तरीके से आप पंद्रह घंटे तक इसको यूज़ कर पाएंगे। पर दोस्तों पंद्रह घंटे तक नहीं चलता है लगभग। इसके अगर हम टोटल बैटरी बैकअप केस के साथ अगर हम बात करें तो लगभग बारह घंटे चल जाता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।